ये हमारा बिल्कुल न्यू चैप्टर, और इस चैप्टर में हम लोग पढ़ने वाले हैं निर्देशांक ज्यामिति। चैप्टर का ही नाम है निर्देशांक ज्यामिति। ऐसे निर्देशांक ज्यामिति का कुछ आइडिया क्लास एट से ही है, कुछ आइडिया क्लास एट से है, कुछ नाइन में भी पढ़े हैं। और आज इसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं दूरी सूत्र, दूरी सूत्र, दूरी सूत्र। दूसरा में हम लोग पढ़ेंगे विभाजन सूत्र, विभाजन सूत्र। और तीसरा में क्या पढ़ना है, सेक्शन फार्मूला इसको बोलते हैं। विभाजन सूत्र के बाद फिर पढ़ना है एरिया परिमेय, एरिया परिमेय। पहला क्या पढ़ेंगे, दूरी सूत्र, विभाजन सूत्र, और आखिरी में हम लोग को पढ़ना है क्षेत्रफल परिमेय, क्षेत्रफल प्रमेय। ये तीन टॉपिक इस चैप्टर का रहेगा, तीनों स्टार, क्योंकि इस चैप्टर से हमेशा हमेशा बोर्ड में तुमको सवाल डालेगा। तीन नंबर का एक ऐसे हल करने वाला सवाल देता है और ऑब्जेक्टिव सबसे ज़्यादा पूछता है। तो एक ये चैप्टर हो गया, और फिर आपका एक चैप्टर है ये जो कल पढ़ाएंगे, अरे त्रिकोणमिति, ये दो चैप्टर से बहुत ही पूछता है सवाल। और उसके बाद पाँच नंबर वाला जो सवाल है ना, वो त्रिकोणमिति से तो पूछेगा ही, एगो ना एगो मस्ट पूछेगा। और फिर पूछता है सिद्ध करे वाला, त्रिभुज वाला, सर्वांग समरूप वाला, क्योंकि सर्वांगसम तो पढ़ना है क्लास नाइन में, तो क्लास टेन में हम लोग क्या पढ़ेंगे, समरूप, जो कि खत्म के कगार पर है, अब बचा कहाँ है। तो इसमें सबसे पहले हम लोग क्या शुरू करेंगे, दूरी सूत्र। देखो ऐसे जनरली देखा जाए तो इस निर्देशांक का बेसिक चीज़ें पता है तुम लोग का, नहीं पता है, अच्छी तरह से जानते हो, कि कुछ फिर भी हम याद करवा देते हैं कि निर्देशांक ज्यामिति जब हम लोग क्लास नाइन या क्लास एट में पढ़े थे तो उसमें बताया गया होगा कि इसमें दो अक्ष होता है, एक एक्स एक्सिस और एक जो होता है वाई एक्सिस होता है। जो क्षैतिज रेखा होती है इसको एक्स अक्ष बोला जाता है, इसको क्या बोलेंगे, एक्स अक्ष। और जो वर्टिकल लाइन होती है ऊर्ध्वाधर रेखा, इसको वाई अक्ष बोलते हैं, इसको क्या बोलेंगे, वाई अक्ष। तो ये एक्स अक्ष और एक वाई अक्ष होती है। तो इस दोनों रेखा को अगर देखा जाए तो ये दोनों रेखा जहां पर कटता है, ठीक है, जिस जगह पे कटता है, ऐसे एक चीज और समझना कि एक्स अक्ष को भुज बोलते हैं और वाई अक्ष को क्या बोलते हैं, कोटि।
कोटि, वाई अक्ष को कोटि और एक्स अक्ष को भुज, और ये दोनों जहां पर आपस में कट जाए उस बिंदु को बोला जाता है मूल बिंदु। यहाँ पर कट रहा है, इस बिंदु को क्या बोलते हैं? मूल बिंदु। इसको हम लोग ओरिजिन भी बोलते हैं और इसको P से डिनोट करते हैं। P का निर्देशांक कितना होता है? Zero zero. P का निर्देशांक कितना होता है? Zero zero. और बाकी सारा दूरी जितना भी मेजरमेंट करेंगे सारा के सारा दूरी इसी मूल बिंदु से हम लोग क्या करते हैं, उठाते हैं। और यही कोऑर्डिनेट ज्यामिति का निर्देशांक ज्यामिति का ही यूज करके अमीन वगैरह क्या करता है, खेत उत को नापता है। जैसे मान लो कि देखना कि अमीन जब आता है नापने खेत तो सबसे पहले खोजता है कि वो हमको कोई ना कोई पुराना जगह मिल जाए। जैसे मान लो कि आपका खेत यहाँ है, ठीक है, और इस खेत का मापी करना है, तो आपका खेत यहाँ है तो यहीं से अमीन नहीं नाप देगी आपकी खेत को। वो सबसे पहले कोई पुराना सा पेड़ खोजेगा या कुआं खोजेगा या कोई गिड़ा खोजेगा, ताकि उस मतलब उसका कहने का अर्थ ये, ये होता है ना कि ऐसा कोई एक्सिस मिल जाए जिसकी मूल जगह से कोई इधर उधर ना कर सके। जैसे मान लो कि गेड़ा है तो गेड़ा है तो जो गेड़ा आज पचास साल से उसको कोई उठा करके दूसरे जगह कर सकता है? नहीं कर सकता है। अगर मान लो कि सौ साल पुराना पेड़ है तो उस पेड़ को कोई इधर उधर कर सकता है? नहीं। लेकिन सौ साल में बताओ तो अगर तोर खेत इतना है तो पाँच साल उस पर खेती नहीं किया तो बगलवा वाला खेती करते करते तोर खेत के आरी को पहुंचा देगा यहाँ। अब बताओ कि इतना ही में अगर तोर नापी हो जाए, यहीं से उठा करके नाप दे अमीन, तो गड़बड़ होगा कि नहीं होगा? तो पता चलेगा कि रोज़ लड़ाई झगड़ा हो गया। तो वो इसलिए क्या करता है, खोजता है कोई गेड़ा, बहुत बड़ा पेड़ खोजेगा कि जो सही सिचुएशन बता सके। वो अपना नक्शा निकालेगा, उसमें से देखेगा और देख करके तुम्हारी खेत को सटीक जानकारी देगा कि आपका खेत यहाँ तक है और तुम्हारे बगलवा वाला कोड़ कोड़ करके आरी और मिला लिया यहाँ। तो वहाँ फिर जाकर उसको आरी को तोड़ करके यहाँ से मारेगा बाउंड्री। अगर बगल वाला मजबूत निकला तो ऐसे कैसे <laughs> इतना आसानी से, तो क्या करेगा बताओ, तो लड़ाई झगड़ा कर देगा। तो एक क्या होता है कि जो अमीन वगैरह नापता है वो किसका सहारा लेता है, इसी निर्देशांक ज्यामिति का सहारा लेता है। और बाकी तो सब क्लास नाइन की खेला है, पढ़ाए थे उसमें नेरे अथी रेने दकारते वाला गधा सुतल रहता था रात दिन, सुतले सुतले खोज दिया एगो मैथ के ब्रांचे को। तुम लोग सुतेगा तो सीधे यमराज बताओ, तुम लोग सोचे सुतेगा ना अगर आठ बजे तो सीधे एकदम उठेगा दस बजे। तो वो भी बहुत आलसी व्यक्ति था। वो तो हम नाइन्थ क्लास में चर्चा किए थे उसकी कि जो रेने दकारते थे ना, बहुत आलसी नहीं कर सकते उसको, मतलब सोने में बहुत लड़की के फेल कर देते थे, सोने में लड़की को भी पीछे छोड़ देते थे। तो वहाँ पर देखो तो उस सोतले सोतले देखते थे अपने जो छत वाला फर्श होता है ना, उस पर देखे थे कि चींटी चल रहा है, दिमाग में उनको घुस गया कि आखिर चींटी का लोकेशन को हम जानकारी कैसे देंगे। तो उस समय उन्होंने क्या माना था कि छत वाला जो इस तरह से रहता था तो इसको मान लिया था एक्स एक्सिस और इसको वाई एक्सिस, और एकरे से इधर लंब डाल दिए, इधर लंब डाल दिए, बता दिए कि चुटिया यहीं चल रहा है।
नहीं बताए थे। तो इस कहानी को हम लोग वाकिफ हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा फिर हम और बताते हैं कि इस एक्स एक्सिस में मूल बिंदु से सभी दूरी को नापते हैं या वाई एक्सिस, कोई भी एक्सिस रहे, हम लोग नापेंगे कहाँ से दूरी को, तो हमेशा दूरी नापा जाता है, उन दूरी नापा जाता है मूल बिंदु से। तो मूल बिंदु का अगर तुम दाईं तरफ चलोगे, मूल बिंदु के दाईं तरफ, तो मूल बिंदु के जो मूल बिंदु से जो दाईं तरफ की दूरियां होती है उस दूरी को हम लोग प्लस में नापते हैं। किसे मेजर करते हैं? प्लस में। और जो मूल बिंदु होता है उस मूल बिंदु के बाईं तरफ, बाईं तरफ मैंने इधर, इसकी दूरी को हम लोग किससे डिनोट करते हैं? माइनस से, ठीक है। और मूल बिंदु के ऊपर की दूरी, मूल बिंदु के ऊपर की जो दूरी होती है इसको प्लस से, और मूल बिंदु के नीचे की दूरी को माइनस से डिनोट करते हैं। का लिखा हुआ था, है ना, ठीक है। अब यहाँ पर समझना कि ये देखोगे तो एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस आपस में कट करके इस क्षेत्र को चार भागों में बांट दिया है, तो है कि नहीं बटा हुआ है? तो अगर ये चार भाग में बटा हुआ है तो इसको हम लोग बोलते हैं प्रथम भाग या प्रथम चतुर्थांश। इसको क्या बोलेंगे? प्रथम चतुर्थांश, चतुर्थांश। अरे देखो चतुर्थांश का मतलब होता है कि चारे भाग में ना बट रहा है, तो चतुर्थांश मैंने एक चतुर्थांश है, ठीक है। इसको हम लोग सेकेंड चतुर्थांश बोलेंगे। क्या बोलेंगे? सेकेंड चतुर्थांश, चतुर्थांश, ठीक है। और इसको बोलेंगे थर्ड चतुर्थांश, इसको थर्ड चतुर्थांश। ऐसे इसके बारे में कोई खास हम नया जानकारी नहीं देंगे, नया क्या देंगे इसमें, सारा बात तो क्लास नाइन का ही बताने वाले हैं। चतुर्थांश। और यहाँ पर जो आखिरी वाला होता है इसको हम लोग बोलते हैं फोर्थ चतुर्थांश, फोर्थ चतुर्थांश, चतुर्थांश, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ समझना, थोड़ी सी ये जानकारी रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि आगे की जितना भी पढ़ाई होगी वो इसी पर होगा, प्लस माइनस प्लस माइनस पे, और यही में स्टूडेंट घबराता भी है। इसलिए इस चीज़ को जब हम बताने जा रहे हैं बहुत केयर से सुनोगे कि अगर इसमें अगर हम देखें कोई बिंदु मान लो कि हमारे इस चतुर्थांश में है, इसमें यहाँ पास माने ए वाई एक्सिस और ए एक्स एक्स एक्सिस, तो एक्स एक्सिस के ऊपर वाई एक्सिस के दाईं तरफ, तो यहाँ पर देखोगे तो इसमें जो भी बिंदु आएगा सब के सब प्लस होगी, ठीक है। तो सबके सब प्लस कहने का मतलब कि इसका एक्स भी प्लस और वाई भी प्लस, एक्स भी प्लस और वाई भी प्लस। एक चीज़ और हमेशा याद रखना कि जब निर्देशांक लिखते हैं ना तो निर्देशांक में हमेशा एक्स को पहले लिखा जाता है और वाई को पीछे लिखा जाता है, समझ रहे बात? एक्स हम लोग पहले लिखेंगे उसके बाद वाई लिखेंगे। तो अगर मान लो कि कोई संख्या हमको माइनस चार और दो दे है तो बताओ तो कि इसमें एक्स का मान कितना है, नहीं, x का मान माइनस पाँच और y का दो। अब यहाँ पर एक्स वाई थोड़ा ना लिखल मिलेगा, लेकिन तुम्हें ये जानना है कि जो पहले लिखता है वो क्या होता है, एक्स होता है, और जो पीछे लिखा हुआ होता है वो क्या होता है, वाई होता है। तो इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, ये माइनस एक्स हो जाएगा, माइनस सॉरी प्लस वाई हो जाएगा, मतलब कि दो बराबर वाई और पाँच बराबर एक्स हो जाएगा, ठीक है। और इस तरह से हम लोग यहाँ अगर समझें तो बताओ कि इस चतुर्थांश में अगर देखोगे तो पहले किसको लिखा जाता है, एक्स को, तो पहले हम किसको लिख देंगे, एक्स को, और फिर किसको लिखा जाता है, वाई को। अब यहाँ पर थोड़ी सी समझना कि यहाँ पर जो x की दूरी हम नापेंगे वो तो माइनस में ना नापा जाएगा, लेकिन ऊपर की दूरी नापेंगे तो वो तो प्लस रहेगा, यानी कि y बराबर हमारा प्लस होगा, इधर x बराबर माइनस। तो एक बगल में आपको साइन लिखना होगा माइनस, ठीक है। तो यहाँ से हम एक चीज़ ऐसे भी लिख सकते हैं कि जो प्रथम चतुर्थांश का साइन होता है वो क्या होता है, प्लस प्लस होता है, क्या होता है, प्लस प्लस, जबकि सेकंड चतुर्थांश का क्या होता है, माइनस और प्लस, इसका माइनस उसके बाद प्लस ये होता है। इसके बाद थर्ड में चलो, तो थर्ड की अगर बात करें तो इसको इरेज करो, हटाओ इसको। थर्ड चतुर्थांश की हम बात करें तो बताना जरा कि इस थर्ड चतुर्थांश में पहले एक्स लिखाएगा, पहले एक्स लिख दिए, फिर क्या लिखाएगा, वाई, वाई लिख दिए। अब यहाँ थोड़ी सी ध्यान दो कि यहाँ की जो दूरियाँ हैं वो दूरी हमारा एक्स बराबर क्या है, माइनस में है, क्योंकि बाईं तरफ है मूल बिंदु के, तो मूल बिंदु के बाईं तरफ की दूरी किससे नापते हैं, माइनस में। तो यहाँ पास क्या हो जाएगा, माइनस। यहाँ भी क्या हो जाएगा, वाई नीचे नाप रहे हैं तो क्या हो गया, माइनस। यहाँ पास एक्स भी माइनस और वाई भी माइनस, तो इसका जो साइन होगा क्या हो जाएगा, माइनस और माइनस, ठीक है। तो एक नंबर के सवाल में कैसे पूछ सकता है, दे देगा वहाँ ऐसे दे देगा कि माइनस प्लस माइनस माइनस, और दे देगा minus plus sorry minus plus, और एक दे देगा प्लस प्लस, और इसमें से चार ऑप्शन आपके पास देगा, ठीक है। ये आपके पास चार ऑप्शंस, और इन चारों में से ये पूछ देगा कि बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा साइन सेकंड ऑर्डिनेट का है, सेकंड चतुर्थांश का था, सेकंड चतुर्थांश का बताओ तो इसमें से कौन होगा,
माइनस
हाँ तीसरा माइनस प्लस, सही है। तो एक नंबर आपको मिल गया। इस तरह से पूछता है। एक नंबर का सवाल आओ कैसा रहता है, लोग खाली उसको बर्डन बना देता है, तो बोझ उझ होता नहीं है, खाली दिमाग एकदम सटीक ढंग से काम करेगा ना तो वो ठीक रहेगा। लेकिन लड़की लोग के दिमाग काम करता कहाँ सही जगह पे नहीं करता है, उन लोग के दिमाग काम करेगा लड़े में, लड़ जाएगी फटाक फटाक। अब यहाँ पास देखो तो कि यहाँ पास अगर हम बात करें तो इसका क्या हो जाएगा, ये हमारा क्या है माइनस ये हमारा माइनस, ये क्या है? प्लस। पहले किसको लिखते हैं? प्लस को, नहीं सॉरी एक्स को। तो एक्स हमारा ये वाला ना है तो ये वाला एक्स है मतलब कि हमारा क्या हो गया? प्लस। और नीचे फिर इसको माप रहे हैं तो इसका क्या है? माइनस। यहाँ क्या हो गया? माइनस, मतलब कि एक्स और माइनस वाई। समझ में आ रही बात? ये सब बात बताया हुआ है, इसमें कुछ नया नहीं बताने जाए बताए हैं, लेकिन फिर भी एक बार जंग छुड़ा दिए ताकि इसमें जो अभी हम बताने जा रहे हैं दूरी सूत्र, इसमें कोई तकलीफ ना हो, ठीक है। चलो अब देखते हैं हम लोग दूरी सूत्र क्या होता है, ठीक है। दूरी सूत्र, डिस्टेंस फॉर्मूला इसको बोला जाता है। क्या बोलते हैं? डिस्टेंस फॉर्मूला, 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 ठीक है। इसके लिए हम लोग एक कंडीशन समझते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि हमारे पास कोई बिंदु दिले है, एक बिंदु यहाँ है और एक बिंदु हमारा यहाँ है, ठीक है। देखो इस पॉइंट को समझना, और इस बिंदु और इस बिंदु का हमें निर्देशांक दिया है। क्या दिया है? निर्देशांक दिया है, मतलब कि ऐसा का दिया है, इसको निर्देशांक बोलते हैं, ठीक है। और ये हमको दिले है, मान के चलते हैं कि इसका निर्देशांक है एक्स वन और वाई वन, कितना है का मालूम, ये तो क्वेश्चन बनाएंगे तब ना पता चलेगा। इसका निर्देशांक कितना दिले है एक्स वन और इसका दिले है वाई वन, ठीक है। और इस बिंदुआ का निर्देशांक दिले है एक्स टू और इसका क्या दिले है वाई टू, समझना एक्स टू और वाई टू। तो आपको ये पूछ देगा क्वेश्चन कि आप बताइए कि इस बिंदु से लेकर के इस बिंदु तक की दूरी, ये दूरी कितना है, इस बिंदु से इस बिंदु तक की दूरी कितना है, तो आपको बताना होगा। तो इसको बताओ तो ऐसे देखोगे तो पता नहीं चल रहा, लेकिन ये तो सही है ना कि कुछ कुछ ये वाला हिस्सा ये वाला हिस्सा इससे और इससे रिलेट कर रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे कि इसके और इसके बीच की दूरी को ज्ञात करेंगे। तो इसके बीच की जो दूरी ज्ञात करते हैं ना, इसी वजह से इसका नाम क्या पड़ गया, दूरी सूत्र, क्योंकि इसके लिए हमारे पास सूत्र आएगा, चाहे वो माइनस में हो या प्लस में, किसी का भी हो। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक सूत्र अप्लाई करेंगे। और सूत्र की अगर हम बात करें, हम्म, पागल आ गया है, तो अगर हम बात करें इसकी, अरे अभी पूरा इलेक्शन में यही सब चलवे करेगा, टेंशन मत लो। कम से कम बीस तारीख इलेक्शन है ना, बीस तक तो एकदम बीस से, हाँ?
नहीं उन्नीस तक ना होएगा।
हाँ, तो उससे पहले बंद हो जाता है प्रचार, जैसे अथी लग जाता है। देख जैसे होता है क्या ना कि बीस के इलेक्शन है तो उससे पहले चौबीस घंटा पहले आपको बंद करना होता है प्रचार। अगर पता चल गया ना मतलब चुनाव आयोग को कि वो प्रचार कर रहा है पूरा, तो उसका पर्चा उर्चा रद्द करके थमा देगा, चले जाओ बाबू, लड़ ला, बन ला मुखिया।
तो वो गड़बड़ा जाता है। तो इसीलिए देखना कि जब इलेक्शन में हाँ बीस के है, बीस के चुनाव है ना तो बीस से पहले अठारह तक अठारह तक लोग प्रचार करेगा, लेकिन अठारह के जैसे पार होगा उन्नीस और बीस, दो दिन एकदम एको एकदम नेता लोग चो नहीं बोले, खाली रातिया में जाएगा वो अंदर अंदर देगा, एक पर्चा धरावेगा और लिफाफा में पाँच सौ रुपया डाल देगा, ला ला ला, ना देता है मांगना।
ना देते थे पैसा। आपको लिया होगा तब ना।
अरे तू लोग के तो अभी वोटे हैं तो पैसा कुछ देगा।
हाँ हम ही लोग वोट देंगे आप लोग देंगे तो आप लोग मांगेंगे।
हाँ तो इसीलिए बताते हैं कि बहुत बहुत सब तेज होता है नेता लोग, इसीलिए वोट वोट के चक्कर में मत रहो नेता लोग के चक्कर में।
आप लोग को पैसा देते हैं। आप देते हैं तो आप ही को ना होगा।
हाँ हमको पतो नहीं रहता है कहाँ बटन दबाना है।
ना।
<clears throat> चलो हम लोग उस सबसे मतलब नहीं है, नेता लोग के चक्कर में उड़ जाएगा कपार, तो उन लोग की बात समझ में नहीं आ जाएगा आएगा। तो यहाँ देखोगे तो क्या होता है कि एक्स वन और इसको क्या माने वाई वन, और इसको एक्स टू और इसको वाई टू माने, तो कहता है कि इस दोनों बिंदु के बीच के दूरी कितनी होगी, दूरी कितनी होगी। तो दूरी की अगर बात करोगे ना तो इसके लिए एक सूत्र आता है जिसको हमेशा तुम्हें याद रखना होगा। मान लो कि बिंदु हमारा ए है, ठीक है, और ये बिंदु बी है, तो इस दोनों ए से लेकर के बी तक, जैसे मान लो कि यहाँ दे देगा कि बिंदु ए से बी, ए बी, ए से बी कितना होगा, ए बी के बीच की दूरी, के बीच की दूरी। अब कोई ज़रूरी है कि दूरी ए बी हमेशा रहेगा, कुछ भी रह सकता है। और यहाँ अगर हम दूरी की बात करें तो इसके लिए सूत्र क्या होता है कि अंदर रूट, अंदर रूट। देखो सूत्र रटने, रटा नहीं जाता है, रट के कितना आदमी क्या करेगा, रटने वाली चीज़ नहीं होती, समझिए चुपचाप कि X two minus X one, मतलब हमेशा एक्स का कॉम्बिनेशन एक्स के साथ चलता है, हमेशा एक्स का कॉम्बिनेशन किसके साथ लेकर के चलना है, एक्स के साथ चलना है, ठीक है। तो एक्स टू में से आप घटाइए एक्स वन को, एक्स टू में से किसको घटाना है, एक्स वन को, तो X two minus X one और इस पूरे को होल स्क्वायर कीजिए plus Y two, Y two minus Y one, बस इतना ही तो याद रखना है, बस हो गया सूत्र। और इसी सूत्र को क्या बोला जाता है, इसी को हम लोग बोलते हैं, पूरा जो सूत्र आया ना, इस सूत्र को ही हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्टेंस फार्मूला बोलते हैं, इसको डिस्टेंस फार्मूला बोलेंगे। जैसे एक एग्जांपल से अभी हम समझाते हैं कि अप्लाइड कैसे होता है, इसको अप्लाई कैसे करते हैं, तो पहले इतना राइट करो, उसके बाद एग्जाम्पल इसको दिखा देते हैं एक ठो बनता कैसे है। ऐसे बता दूं कि इसको हमने सिद्ध नहीं किया है, ये आता कैसे है, समझ में आ रही बात, इसको सिद्ध नहीं किए हैं, अगर तुम चाहो तो इसको सिद्ध कर सकते हो, ऐसे हम अगले क्लास में ना होगा तो बता देंगे। लेकिन अरे कोई बहुत बड़ा चीज़ नहीं होता है, इसको हम ऐसे मोटा मोटी बताते हैं कि आता कैसे है। जैसे मान लो कि हमारे पास ये बिंदु है, इसी को हम समझा देते हैं, और क्या, ऐसे इसको सिद्ध करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आप लोग भी इसे सिद्ध कर सकते हैं। इसे हम इरेज कर देते हैं।
चलो देख लेते हैं इसको सिद्ध कैसे किया जाता है। एकदम बहुत ही आसान है। जैसे मान लो कि यहाँ पास है तो हम क्या करेंगे ना कि इसका एक्स वन और ये क्या हमारा वाई वन, और इसको भी ऊपर में ले लेते हैं। ये क्या है मेरा एक्स टू और वाई टू। अब यहाँ से तुम क्या करोगे, एक एक्सिस होगी इस तरह से, तो यहाँ से इस पर आप लंब डाल दीजिए इस तरह से, और यहाँ से भी क्या कीजिए इसको लंब डाल दीजिए, यहाँ से इसको मिला दीजिए, यहाँ 90 बना दीजिए। इसका नाम मान के चलते हैं ए बी सी है, इसका नाम सी है। अब बताना जरा कि अगर यहाँ से यहाँ तक की दूरी, यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, एक्स वन है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, एक्स वन है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, एक्स टू है, पूरा दूरिया कितना है एक्स टू। तो यहाँ से यहाँ तक की जो लंबवत डाले हैं ये वाला भी तो मेरा एक्स वन ही ना होगा, समझ आ रही बात। अरे यहाँ से ये वाला सीधा, तो ये जितना दूरी है उतना ये होगा, यानी कि यहाँ अगर हम नाम डाल देते हैं A B C D E डाल देते हैं, तो यहाँ ए बी जो है, सॉरी ए डी जो है वो बराबर होगा किसका, सी ई का, तो सी ई का क्या हो जाएगा बराबर, तो ए से डी तक की दूरी एक्स वन है, तो सी से ई तक की दूरी कितनी होगी, एक्स वन ही होगी। अब बताना जरा कि <clears throat> यहाँ से यहाँ तक की दूरी, यहाँ से यहाँ तक की दूरी की अगर हम बात करें वाई निर्देशांक में, तो अब अगर हम यहाँ से यहाँ तक की दूरी, पहले इसको हम कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद समझते हैं। यहाँ से यहाँ तक की अगर हम दूरी बात करें तो ए वाला से यहाँ से यहाँ तक के लेकर दूरी कितनी होगी, तो यहाँ से पूरा, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, मतलब कि बी से लेकर के ई तक की दूरी कितनी है मेरा एक्स टू है, और सी से ई तक की दूरी कितनी है मेरा एक्स वन है। तो अगर हमको बी से सी तक की दूरी निकालना है, बी से सी इसके बीच की दूरी तो कितनी होगी बता, X two minus X one, X two minus X one, ये वाला दूरियाँ कितनी हो जाएगी, X two minus X one हो जाएगा। अब थोड़ा सा और ध्यान देना कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी, यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है हमारा, इस मूल बिंदु ओ है, तो ओ से लेकर के डी तक की दूरी मेरा वाई वन है, कितना है वाई वन, और ओ से लेकर के ई तक की दूरी कितनी है वाई टू। तो हमको डी से ई तक की अगर दूरी चाहिए तो इस डी से ई तक की दूरी कितनी हो जाएगी, Y two minus Y one, Y two minus Y one हो जाएगा। अब हमें क्या क्वेश्चन कह रहा है कि आप इस बिंदु से इस बिंदु तक की दूरी निकालिए, तो बताइए ना कि यहाँ पास ये नब्बे डिग्री का कोण है कि ना है, और नब्बे डिग्री का कोण है तो इसके अनुसार हम क्या करेंगे, पाइथागोरस लगाएंगे। तो पाइथागोरस लगाएंगे तो क्या हो जाएगा बताइए तो, कि ए से लेकर के बी तक की दूरी हमारा क्या कहलाएगा, कर्ण कहलाएगा, और कर्ण कहलाएगा तो कर्ण के लिए हमारे पास पाइथागोरस से अनुसार पता है, पाइथागोरस गोरस प्रमेय से, प्रमेय से पाइथागोरस प्रमेय से क्या होता है कि हाँ कर्ण बराबर, यानी कि कर्ण और बराबर क्या होता है आधार आधार हम शॉर्ट में लिखते हैं, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, लंब का स्क्वायर, और ये पूरा के पूरा जाता है अंदर रूट में, क्या नहीं जाता है। अब यहाँ से एक चीज़ और कि यहाँ अगर कर्ण की अगर हम बात करें तो कर्ण क्या हो गया मेरा ए बी और बराबर अंदर रूट, अंदर रूट आधार का स्क्वायर, तो आधार में कोई चीज काम करेगा ए सी ना, ए से सी, तो ए सी का स्क्वायर प्लस लंब, तो लंब में बी सी हो जाएगा, ये बी सी का स्क्वायर। अब इधर आते हैं, ये तो उतर गया है, इसको मिरज कर देते हैं, यहाँ पर सी एक्स वन है समझो, ठीक है। अब यहाँ अगर देखोगे तो बताइए तो कि ए सी हमारा कितना है, ए से सी के बीच की दूरी कितना है, Y two minus Y one है, तो इसको हम चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं कि ए बी और बराबर अंदर रूट ए सी, तो ए सी कितना Y two minus Y one, तो Y two minus Y one, और पूरा का क्या है होल स्क्वायर, इसको क्या कर दिए whole square plus B C, B C कितनी है X two minus X one, तो X two minus X one का होल स्क्वायर। देखो तो आ गया कि ना आ गया। अब इसी को फार्मूला में क्या किया होगा कि इसको पहले यहाँ लिखा होगा, इसको इधर लिख दिया, तो क्या फर्क पड़ने वाला है। आप भी यहाँ ऐसे लिख सकते हैं, you are free, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। कोई बहुत बड़ा चीज़ नहीं होता है, इसको टेंशन नहीं है, इसको सीधे इतना करने की ज़रूरत नहीं है। आप <clears throat> जब हल कीजिए क्वेश्चन तो डायरेक्टली आप इसको लगाइए, ठीक है। और कैसे करना है तो सीधे से याद रखो कि इस एक्स टू में से ई एक्स वन का घटा देना है और ई वाई टू में से इस वाई वन का घटा देना है, अंदर रूट चढ़ा देना है और बाकी दोनों का स्क्वायर कर देना है। जैसे मान लो कि इसको हम न्यूमेरिकल वैल्यू में समझाते हैं कि मान के हम चलते हैं कि यहाँ पर मेरा इस बिंदु का निर्देशांक है दो और तीन और इसका निर्देशांक है इस बिंदुआ का पाँच और सात, इस तरह से। तो अब ये पूछते हैं कि इस निर्देशांक वाले बिंदु के बीच की जो दूरी है वो दूरी कितनी है, तो बताइए ना कि इसके अकॉर्डिंग सोचोगे तो दूरी हमारा ए बी ए ना रहेगा, ए बी, और इसके अकॉर्डिंग तो ए बी अगर दूरी है तो अंदर रूट क्या करेंगे एक्स टू, तो इसके अनुसार ई एक्स टू हो जाएगा, ई एक्स वन और E Y one, E X two और ई वाई टू, तो X two X two X two minus X one, तो एक्स टू कितना है पाँच minus X one, X one कितना है टू का whole square plus Y two, Y two कितना है सेवन Minus y one, y one कितना है? थ्री का होल स्क्वायर। इसको घटा दोगे तो थ्री का स्क्वायर प्लस इसको घटाओगे तो फोर का स्क्वायर, तीन तरीके नाइन और चार चौको सोलह, कितना आ जाएगा? पच्चीस, अंदर रूट पच्चीस का वर्गमूल पाँच प्लस माइनस पाँच वर्ग, अच्छा सॉरी पाँच मात्रक। इसके बीच की दूरी कितना हो गई? इस दोनों बिंदु के बीच की दूरी कितनी हो गई? पाँच मात्रक। मात्रक कहने का मतलब यहाँ पास मीटर में देगा या कुछ में देगा वो हमको पता होता नहीं है। तो यहाँ पास क्या करेंगे इसको ऐसे एक चीज़ याद रखना कि जब कोई भी चिन्ह वर्गमूल से बाहर निकलता है तो प्लस माइनस दोनों में होती है, लेकिन एक कंडीशन है कि दूरी कभी भी, दूरी कभी भी ऋणात्मक नहीं होता है, दूरी कभी भी ऋणात्मक नहीं होता है। तो दूरी ऋणात्मक होबे नहीं करेगा तो आराम से हम ई वाला माइनसवा को क्या कर देंगे, हटा देंगे। अभी माइनस हट जाएगा तो प्लस को तो ऐसा नहीं लिखा जाता है, क्या लिखा जाता है? नहीं। तो जनरली हमारा कितना आंसर आ गया, पाँच मात्रक। ठीक है, तो इस तरह से सवाल सॉल्व किया जाता है, राइट। सुनो, थोड़ी सी इसमें एक टॉपिक और छूट गया है, इसको भी कवर कर लेते हैं, ठीक है। और बाद में लिखिएगा ना, टेंशन का लेना, भागल जा रहा है काम बोर्डवा कि अगर हम बात करें तो इसको, अरे काहे हम मना करते हैं, अरे नहीं छूट छाट जाता है तो देख अथी से स्क्रीनशॉट ले लेना, तुरंत मिल जाएगा, नहीं कैसे मिलता है।
हाँ स्क्रीनशॉट
अगर बात करें यहाँ पर समझो कि यहाँ देखो एक चीज़ और इसमें सवाल क्या कर देता है कि मान लो कि हमारे पास तीन बिंदु दे देगा, ए बी और सी, इस तरह से करके तीन बिंदु दे देगा। मान लो कि मेरा बिंदु ए है और बिंदु बी है और बिंदु सी है, और आपसे कह देगा कि आप जांच कीजिए क्या ये तीनों बिंदु संरेख है। तो संरेख का अर्थ यहाँ पर समझ लेते हैं हम लोग क्या है, संरेख है। संरेख, संरेख का अर्थ होता है ना कि जब तीनों बिंदु एक ही रेखा पर हो तो उसे संरेख बोलते हैं। क्या बोलेंगे उसको? संरेख बोलेंगे। कब? जब तीनों बिंदुआ एक ही रेखा पर होता है। ऐसे अगर दे दिया है तो वहाँ पर तो जनरली कोई अंक देगा, तो हम लोग कैसे पता करेंगे कि वो संरेख है या नहीं। संरेख का अर्थ क्या होता है कि जैसे एक बिंदु यहाँ है, एक बिंदु यहाँ है और एक बिंदु यहाँ है, और तीनों पर एक लाइन अगर खींचो तो इस तीनों बिंदु से होकर के अगर लाइन गुजर जाएगी तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, संरेख बोलते हैं, इसको संरेख बोलेंगे, ठीक है। और अगर एक बिंदु भी इधर उधर हो जाता है, जैसे मान लो कि यहाँ ना होकर के एक बिंदु यहाँ हो जाता है, तो इसको हम लोग संरेख नहीं बोलेंगे, ठीक है, इसको संरेख नहीं बोलेंगे। तो संरेख होने के लिए कंडीशन होता है कि अगर इस तीनों को तुम मिला दो आपस में, इस लाइन इस बिंदु का आपस में इस तरह से मिला दो, ठीक है, और इसको मिलाने के बाद इसका डिस्टेंस निकालोगे तो डिस्टेंस निकालोगे तो ए बी का भी कुछ ना कुछ मान आएगा, बी सी का भी कुछ ना कुछ मान आएगा और ए सी का भी कुछ ना कुछ मान आएगा। तो इसमें जो सबसे बड़ी भुजा होगी, सबसे बड़ी भुजा, ऐसा तो नहीं है कि सबके सब बराबर होगा, कोई ना कोई सबसे बड़ी भुजा होगी, तो उस बड़ी भुजा का तुम डिस्टेंस निकालोगे तो बड़ी भुजा का जो डिस्टेंस है यदि दोनों छोटकन भुजा के बराबर हो जाए तो उसको संरेख कहेंगे। जैसे मान लो कि इसमें हम क्या करते हैं कि सबसे बड़ी भुजा मान के चलो मेरा ए बी है, सपोज ए बी को हम मान लिए सबसे बड़ी भुजा, तो ए बी के यदि बराबर हो जाए, यहाँ पर हम लिख देते हैं कि ए बी सबसे बड़ी भुजा है, सबसे बड़ी भुजा है, बड़ी भुजा है। तो सबसे बड़ी भुजा है तो यहाँ से क्या होना चाहिए कि B C plus A C और बराबर हो जाना चाहिए कि इसका ए बी का। अगर ए बी के बराबर है तो इसको हम संरेख कहेंगे। तो इसको अगर हम लैंग्वेज लिखना चाहें तो कैसे लिख सकते हैं, लैंग्वेज ऐसे दे सकते हैं कि यदि ए तथा ए कॉमा बी तथा सी तीन बिंदु है, तीन बिंदु है, तो बी सी प्लस कौन सा ए सी और बराबर हो जाना चाहिए कि इसका ए बी का। मतलब कि दो छोटी भुजाओं का योग तीसरी भुजा के बड़ा हो, बराबर होनी चाहिए। मतलब इसको अगर हम चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं कि जो दो छोटी भुजाओं का दूरी, दो छोटी भुजाओं, दो छोटी भुजाओं का योग्य बड़ी भुजा, बड़ी भुजा के बराबर होनी चाहिए, के बराबर होनी चाहिए, होनी चाहिए, चाहिए। और एक बार इसके बाद और पढ़ाएंगे एक बात और, कि अगर किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो आ जाए तो भी वो बिंदु क्या होता है, संरेख होता है। तो हम लोग क्षेत्रफल पर में पढ़े नहीं है तो, तो अभी समझ में आएगा नहीं, ठीक है। राइट कीजिए इसको।